नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं PARUL TYAGI. toolkit का नाम आपने अक्सर सुना होगा। दिल्ली में हुए दंगे हो या फिर किसान आंदोलन हो, सब में toolkit का जिक्र हुआ। ये toolkit किसान आंदोलन तक तो ठीक था, लेकिन कोरोना में toolkit का जिक्र होना थोड़ा अजीब है। दरअसल Congress पर toolkit के जरिए केंद्र को घेरने का आरोप लगाने के एक दिन बाद BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष Sambit Patra ने एक नया खुलासा किया है। पात्रा ने कहा है कि सौम्या वर्मा ने Congress के लिए toolkit बनाई है और इसको साबित करने के कई सबूत भी हैं, लेकिन जिस toolkit का नाम बार-बार लिया जाता है, आखिर वो है क्या, देखिए हमारे इस रिपोर्ट में। Sambit Patra ने दावा किया था कि Congress ने महामारी के समय ऐसे ही toolkit के जरिए केंद्र सरकार के घेरने के लिए कई माध्यमों से देश में भ्रम की स्थिति पैदा कर राजनीतिक लाभ लेने की कोशिश कर रही है। पात्रा ने कहा कि कोरोना का जो नया स्ट्रेन आया है और उसे विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी भारतीय स्ट्रेन कहने से मना कर दिया है, लेकिन Congress इसे इंडियन स्ट्रेन और उससे भी आगे बढ़कर मोदी स्ट्रेन के नाम से प्रसारित करने में लगी है। उन्होंने दावा किया, इस toolkit में कहा गया है कि प्रधानमंत्री मोदी को बार-बार पत्र लिखे जाएं।
उस पेपर को जब डोमेन एक्सपर्ट्स ने उस पर रिसर्च किया कि आखिर ये पेपर जनरेट कहाँ से हुआ था, तो ये तथ्य देश के सामने और डोमेन एक्सपर्ट्स के सामने आया। आप देख सकते हैं कि ये जो इंफॉर्मेशन है वो ये पेपर का है जो toolkit हम बता रहे हैं। ऑथर कौन है? सौम्या वर्मा नामक एक महिला है जिसका नाम डोमेन एक्सपर्ट ने खोज करके निकाला है और ये प्रॉपर्टी ऑफ द पेपर में मौजूद है। आप देख सकते हैं ये 1.7 वर्जन है, पेजेस उसमें 6 हैं, रिजोल्यूशन, सिक्योरिटी इत्यादि सब लिखा हुआ है, किस प्रकार से क्रिएट हुआ और किस प्रकार मुख्यतः सेंट्रल विस्ता को लेकर वो जो विषय था जो हमने कल सेंट्रल विस्ता को लेकर भी आपके सामने वैनिटी प्रोजेक्ट शब्द का इस्तेमाल किया था, आप देख सकते हैं वो वैनिटी प्रोजेक्ट आप यहां देख सकते हैं उस पेपर में लिखा हुआ है।
लेकिन जिस toolkit का बार-बार जिक्र होता है, चाहे फिर वो किसान आंदोलन में हो या फिर किसी और चीज में हो, आखिर वो होता क्या है? toolkit किसी मुद्दे को समझाने के लिए बनाया गया एक डॉक्यूमेंट होता है, जिसको किसी थ्योरी को प्रैक्टिकल के रूप में समझाने के लिए बनाया जाता है। आसान भाषा में कहें तो किसी भी आंदोलन या कार्यक्रम को शुरू करने और फिर उसका दायरा बढ़ाने के लिए कुछ एक्शन पॉइंट्स तैयार किए जाते हैं। इन एक्शन पॉइंट्स को जिस दस्तावेज में दर्ज किया जाता है उसे toolkit कहते हैं। toolkit को उन्हीं लोगों के बीच शेयर किया जाता है जिनकी मौजूदगी से आंदोलन का असर बढ़ाने में मदद मिल सकती है।
toolkit में क्या होता है शामिल? toolkit में सोशल मीडिया पर यूज होने वाले हैशटैग के अलावा किस दिन, किस वक्त और किस ट्वीट्स या पोस्ट करने से फायदा होगा, इन सभी बातों की जानकारी toolkit में दी जाती है। toolkit में लोगों को कैंपेन मटेरियल, न्यूज आर्टिकल्स की जानकारी दी जाती है। उन्हें बताया जाता है कि कैसे प्रदर्शन करना है, कहां-कहां इस्तेमाल होता है toolkit. toolkit किसी आंदोलन की रणनीति का अहम हिस्सा होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसका इस्तेमाल सिर्फ रैली या फिर आंदोलन के लिए किया जाता है। आंदोलन के अलावा तमाम राजनीतिक पार्टियां, बड़ी-बड़ी कंपनियां, शिक्षक संस्थान और सामाजिक संगठन भी कई बार इसी तरह toolkit का प्रयोग अपने विचार और प्रोडक्ट की मार्केटिंग के लिए करती हैं। कैसे शुरू हुआ toolkit का इस्तेमाल? toolkit अस्तित्व में कुछ ही सालों पहले आया है। इसका पहली बार जिक्र तब आया जब अमेरिका में ब्लैक लाइव्स मैटर आंदोलन शुरू हुआ। इस दौरान दुनिया भर के लोग इससे जुड़े और उन्हें अपने अभियान से जोड़ने के लिए आंदोलन से जुड़े लोगों ने ही toolkit बनाया। इसके जरिए उनके काम की तमाम जानकारियां शेयर की गई, जैसे आंदोलन में किन जगहों पर जाएं या दूर रहें, कहां कितने बजे इकट्ठा हो, आंदोलन का स्वरूप कैसा रखें, पुलिस की कार्रवाई से कैसे बचें, सोशल मीडिया पर किस तरह से सक्रिय रहें, किस हैशटैग के जरिए ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच बनाएं आदि। धीरे-धीरे इसका प्रचलन बढ़ता गया। आज दुनिया भर में होने वाले आंदोलनों में इसकी अहम भूमिका होती है। कितना असरदार होता है toolkit? मोटे तौर पर toolkit एक ऐसा डिजिटल हथियार है जिसका इस्तेमाल सोशल मीडिया पर किसी आंदोलन को प्रचलित करने और ज्यादा से ज्यादा लोगों को उसमें जोड़ने के लिए किया जाता है। toolkit में आंदोलन से जुड़ी तमाम रणनीति होती है और लोगों के लिए वो गाइडलाइंस होती हैं जिससे आंदोलन आगे बढ़े और पुलिस की कार्रवाई में लोगों को ज्यादा नुकसान ना हो। हालांकि दिल्ली में 26 जनवरी को जो लाल किला पर हिंसा हुई उसमें भी toolkit का इस्तेमाल किया गया था। दिल्ली पुलिस के मुताबिक 26 जनवरी को हुई हिंसा सुनियोजित थी, जिसमें इस दस्तावेज की अहम भूमिका थी। पुलिस के अनुसार इस toolkit में भारत के खिलाफ आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और क्षेत्रीय जंग छेड़ने का आह्वान किया गया था। दिल्ली पुलिस के स्पेशल कमिश्नर प्रवीर रंजन ने कहा था कि toolkit में पूरा एक्शन प्लान बताया गया है कि कैसे डिजिटल स्ट्राइक करनी है, कैसे ट्विटर स्टॉर्म करना है और क्या फिजिकल एक्शन हो सकता है। 26 जनवरी के आसपास जो भी हुआ वो इस प्लान के तहत हुआ, ऐसा प्रतीत होता है। इस तरह के toolkit का इस्तेमाल किसान आंदोलन में भी किया गया था, ऐसा कहा गया है। दरअसल 3 फरवरी को ग्रेटा थनबर्ग ने किसानों के समर्थन में एक ट्वीट किया और उसके साथ एक toolkit भी शेयर की, लेकिन अगले ही दिन उन्होंने वो ट्वीट ये कहते हुए डिलीट कर दिया कि वो पुरानी toolkit थी। 4 फरवरी को ग्रेटा ने एक बार फिर किसानों के समर्थन में एक ट्वीट किया और नया toolkit शेयर कर दिया, जिसमें उन्होंने लिखा, ये नई toolkit है जिसे उन लोगों ने बनाया है जो इस समय भारत में जमीन पर काम कर रहे हैं। इसके जरिए आप चाहें तो उनकी मदद ले सकते हैं। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.